दोस्तों, डंकी के नए गाने ने दुबई की शहजादी शेक माहिरा को दिवाना बना दिया। डंकी का drop 3 कमाल का है और डंकी को दुबई में काफी अच्छा response मिल रहा है। डंकी के नए गाने को सुनकर शहजादी माहिरा कहती है। ये सॉंग काफी emotional है और इसमें एक ऐसी कहानी नजर आ रही है जो के सब को रुला देगी एक ऐसा थीम राजकुमार हिरानी ने चुना है जो के हर किसी को पसंद आएगा और अभी जो सॉंग आया है उसमें शारू खान और उनके चार दोस्तों के pictures शेर किये गए है जिसमें का कूपसूरत lines है और इस गाने को हर कोई पसंद कर रहा है इस गाने में जो emotional story बयान होती है और जो दिल को दहला देने वाले scene देखने को मिलते हैं वो दिल को रुला देते हैं और चार दोस्तों की emotional कहानी बयान करता है ये song इस song को लोग काफी जादा पसंद कर रहे हैं और T- series पर आते ही इस गाने ने तहल का मचा दिया है शारू खान की दमदार pictures देखने को मिलती है जो के shoot के दौरान खीची गई है और इसमें London और India के सफर की सारी कानी बयान होती है जो के दिल को चीर देती है डंकी चार ऐसे दोस्तों की कहानी है जो के भारत को छोड़कर विदे जाती है फिर जो होता है वो आपकी रूह को भी हिला देगा और वो चारों दोस्त दुबारा भारत वापस आना चाते हैं लेकिन आ नहीं पाते फिर रेगिस्तान के रास्ते से इंडिया बॉर्डर में एंटर करने की कोशिश करते हैं तो उसे terrorist attack का सामना करना पड़ता है मत असलब के राजू हिरानी ने जो स्टोरी क्रेट की है वो आपको काफी जाधा पसंद आएगी और इस बार डंकी इंडिया की नंबर वन मूवी बन सकती है क्योंकि इसमें रॉमेंस और एक्षन तो उसी के साथ कॉमेडी भी भर भर के दिखाई गई है और इस बार लग रहा है ये कहानी काफी इमोशनल है और डंकी काफी बड़ी सूपर हिट मूवी होगी आज सलार का भी ट्रेलर आ रहा है और डंकी का ड्रोब थिरी आ गया है क्या लगता है आपको सबसे ज्यादा अच्छा रेस्पॉंस किसको मिलेगा कमेंट में लाजमी बताना अगर आप शार को सबस्क्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर दो धन्यवाद